इंडिया ने जब सर्जिकल स्ट्राइक किया तब उसके ऊपर फिल्म बनी द सर्जिकल स्ट्राइक, और इस फिल्म के बने दो साल हो गए। वैसे देखा जाए तो दो सालों में पूरा फिल्म इंडस्ट्री बदल चुका है। जो कल को जीरो हुआ करता था आज वो हीरो है। साउथ इंडस्ट्री बॉलीवुड को टेक ओवर कर चुकी है, बट अभी भी बॉलीवुड की थोड़ी बहुत सांसें चल रही है, तो ये लोग अच्छा मूवी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी बीच Vicky kaushal ने अनाउंसमेंट कर दिया अपनी एक और आने वाली मूवी का। फिल्म का नाम है Ashwatthama. जिन लोगों ने महाभारत पढ़ा है उनको पता है कि Ashwatthama कौन है। अब मैंने था इसलिए नहीं कहा क्योंकि कहा जाता है कि Ashwatthama आज भी जिंदा है और वो भटक रहा है, क्योंकि कृष्ण जी ने उसे श्राप दिया था कि वो सृष्टि के अंत तक जिंदा रहेगा। खैर बात करते हैं फिल्म के ऊपर, तो ये फिल्म Ashwatthama के बस कैरेक्टर को पोर्ट्रे करेगा। इसकी कहानी Ashwatthama के रियल स्टोरी से बिल्कुल भी मैच नहीं करने वाली है। ये एक साइंटिफिक फिल्म है। आपको बता दूं, सर्जिकल स्ट्राइक जब फिल्म बनी थी तो उन्हें बहुत सारे अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इस फिल्म के मेकर्स का कहना है कि ये लोग कुछ अलग बना रहे हैं। आपको इस फिल्म का विजुअल बहुत ही ज्यादा चौंकाने वाला है। इन लोगों का कहना है कि ये लोग कुछ ऐसा बना रहा है जो भारत के लोगों ने कभी नहीं देखा है। Vicky kaushal ने लिखा है कि Ashwatthama उनके कैरियर की सबसे बड़ी फिल्म है। अगर Ashwatthama उनका एक ड्रीम प्रोजेक्ट है तो देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि ये फिल्म कैसा परफॉर्मेंस देती है। तो आपको क्या लगता है ये फिल्म कैसा होने वाला है, comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत ही कर दे, क्योंकि हम लोग ऐसे क्वालिटी कंटेंट्स लाते रहते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और नई वीडियो में।